हिमांचल परदेश के बिलासपूर में डेंगू का प्रकोप जारी है और यह केंद्रिय स्वास्ते मंसी जगत परकाश नड़ा का ग्रीक शेतर है अब डेंगू पर नियंतरन पाने के लिए दिल्ली और पांडी चेरी से विशेशग्य चिकिस्कों की दो टीमें बिलासपूर पहुंची हैं अब तक जिला में 124 मामले डेंगू के सामने आये हैं जिन में से 72 मामले डियारा सितथा 25 मामले मेन मारकेट से संबंदित हैं हालंकि 28 मैं को डेंगू का पहला मामला प्रकाश में आया था गर्द दिबस हिमांचल परदेश के स्वास्तेमंत्री विपन परमार ने भी बिलासपूर का दौरा किया था और डेंगू की बास्तू स्थिति को जांचा और केंदर को रिपोर्ट भेजी थी दिल्ली और पांडी चेर डौक्टरों का दल दिल्ली तथा पांच विशेशग्य चिकिस्कों का दल पांडी चेरी से विलासपूर पहुंचा है मेन मार्केट व गलोरा का दौरा करके लोगों की घरों की विविन स्थरों पर रखे गे कूलरों गमलों ड्रम टंकियों वनालियों इतियादी की गेहनत से जांच की गई तथा लोगों को इस रोख से बचाव के लिए अवश्यक दीशा निर्देश भी दिये गए ये दल अगामी दिनों तक विलासपर के विविन क्षित्रों का नरिक्षिन करेगा तथा डेंगो की उत पत्ती वो इसके फैलने वाले अवश्यक तत्यों की जां के लिए लोगों को विस्तित रूप से जाग रूप करेगा ताकि शीघरता से इस पर काबू पाया जा सके हमने उनको रिपोर्ट प्रेशित कर दी है और उनसे मैंने अग्रह किया कि NCDC ऐसा करके जो भारत सरकार की स्वास्थे मंत्राले की एक टीम ट्रेनिंग एंड प्रोटोकॉल वो कुछ डॉक्टर कल की तारीक में यहां पर पहुँचने वाले हैं मैं सारी रिपोर्ट भारत सरकार स्वास्थे मंत्राले शेरी जवद प्रकास नड़ाजी को भेजने वाला हूँ परदेश के बिलासपुर जिला में फैले डेंगू के परकोप से निजात दिलाने के लिए आदर नियाज जवद परकास नड़ा जी भारत सरकार में सौस्तेयम परिवार का लियान मंत्री है उन्होंने कड़ा संग्यान लेते हुए NCDC की दो टीम्स बिलासपुर जिला में पहुंच चुकी है जो उनके लिए हम सब धन्यावादी है नड़ा जी के दिनके आदेशों से यह सब हुआ है यह टीम पूरे बिलासपुर जिला में जहां जहां भी देंगू का प्रकोफ जारी है वहां घर घर जाकर लोगों को जावरू कर रही है लोगों को बता रही है कि डेंगू कैसे होता है करकारणों का पता लगा रही है और लोगों को बता रही है कि इस से बचने की ये ये उपवाएं है और उनका घरगर जाकर उपचार कर रही है मुफ्त में उनके डेंगू के टेस्ट हो रहे हैं इसके लिए हम सब दन्यवादिये नटाची है